Python सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें। Python programming में आज का हमारा टॉपिक है access modifier. सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि access modifier क्या होता है, इसका क्या यूज़ है और कितने टाइप्स के access modifier Python में होते हैं। प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके मैं शो करूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले इसका मतलब क्या होता है आपको वो पता होना चाहिए कि इसको यूज़ क्यों करते हैं। Access modifiers are use to set the limit of member accessibility. Access modifier हमें ये बताता है कि कोई भी मेंबर को हम कहाँ तक एक्सेस कर सकते हैं, यानी उस मेंबर को हम अपने प्रोग्राम में किस मॉड्यूल तक या फिर किस क्लास के अंदर, किस क्लास के बाहर, कहाँ तक उसको हम यूज़ कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, वही बताता है access modifier. और access modifier हम यूज़ करते हैं अपने डेटा को सिक्योर करने के लिए, रिस्ट्रिक्ट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे थ्री टाइप्स का access modifier होता है Python में, पब्लिक, प्रोटेक्टेड, प्राइवेट। पब्लिक को हम नॉर्मली लिखते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट Python का हर एक मेंबर पब्लिक होता है, ठीक है। उसके बाद अगर आपको प्रोटेक्टेड बनाना है तो आपको एक अंडरस्कोर लगाना पड़ेगा वेरिएबल्स के आगे, डेटा मेंबर के आगे। अगर आपको सेम उसी डेटा को प्राइवेट करना है तो आपको डबल अंडरस्कोर यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, सेम मेंबर के आगे। तो अगर मान लीजिए हमारा मेंबर पब्लिक है, कोई वेरिएबल हमारा पब्लिक है, तो उसको हम सेम क्लास में यूज़ कर सकते हैं, सेम पैकेज में भी यूज़ कर सकते हैं, डिराइव्ड क्लास में भी यूज़ कर सकते हैं इनहेरिटेंस के थ्रू, और किसी दूसरे क्लास में भी हम उसको यूज़ कर सकते हैं। यानी पब्लिक को हम पूरे प्रोग्राम में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, पब्लिक डेटा मेंबर को, ठीक है। प्रोटेक्टेड डेटा मेंबर को हम same class, same package, derived class में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन किसी अदर क्लास में हम यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये प्रोटेक्टेड है। और प्राइवेट को हम सिर्फ सेम क्लास में यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा हम इनको कहीं भी यूज़ नहीं कर पाएंगे। प्राइवेट जो मेंबर होता है उसको हम सिर्फ उसी क्लास में यूज़ कर सकते हैं जिस क्लास में हम इसको क्रिएट करेंगे, इसके अलावा इनको हम कहीं भी यूज़ नहीं कर पाएंगे। ये सबसे ज़्यादा सिक्योर्ड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सेम पैकेज का मतलब क्या होता है कि सेम पैकेज में हम बहुत सारा क्लास क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर हम बहुत सारा क्लास क्रिएट करेंगे सेम पैकेज में तो पब्लिक और प्रोटेक्टेड मेंबर को हम यूज़ कर पाएंगे, ठीक है, लेकिन प्राइवेट को हम यूज़ नहीं कर पाएंगे। और डिराइव्ड क्लास मतलब इनहेरिटेंस का बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, और अदर क्लास का मतलब यहाँ पे ये हो गया कि ऐसा क्लास जिसका किसी दूसरे क्लास के साथ कोई लिंक नहीं है, लेकिन फिर भी पब्लिक डेटा मेंबर को हम वहाँ भी यूज़ कर सकते हैं, प्रोटेक्टेड और प्राइवेट को हम यूज़ नहीं कर सकते नॉर्मल अदर क्लास में, ठीक है। तो अभी मैंने जो भी यहाँ पे शो किया है, चलिए उसको हम प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करके शो करते हैं कि कैसे Python में ये हम शो करेंगे। प्रोग्राम में सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक क्लास क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। क्लास ए मैंने क्रिएट करा और इस क्लास में हम एक पब्लिक मेंबर सबसे पहले बनाएंगे। तो पब्लिक मेंबर बनाने के लिए आपको कुछ नहीं करना, वेरिएबल का नेम लेना है। जैसे मैं यहाँ पे ए ले रहा हूँ, इसमें वैल्यू मैं टेन रख रहा हूँ, ठीक है। तो ये जो हमारा मेंबर है ना, ये है हमारा क्लास का पब्लिक मेंबर, ठीक है। और ये पब्लिक है इसीलिए इसको हम प्रोग्राम में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं।
अब मुझे मान लो अपने मेंबर को प्रोटेक्ट करना हुआ, मैं नहीं चाहता कि कोई भी उस मेंबर को यूज़ कर सके, तो मैं प्रोटेक्टेड मेंबर क्रिएट करूँगा क्लास में। प्रोटेक्टेड मेंबर क्रिएट करने का सिंपल तरीका आपको अंडरस्कोर यूज़ करना है और अपने मेंबर का नेम लेना है। मैं बी ले रहा हूँ यहाँ पे और इसमें वैल्यू हमारा ट्वेंटी होगा। तो प्रोटेक्टेड मेंबर को कौन यूज़ कर पाएगा? प्रोटेक्टेड मेंबर को हम इस क्लास ए के अंदर कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, ये प्रोटेक्टेड है। और जो भी चाइल्ड क्लास इनहेरिट करेगा क्लास ए को वो भी यूज़ कर पाएंगे, यानी इनहेरिटेंस के केस में भी हम प्रोटेक्टेड को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लो मैं चाहता हूँ कि मेरा मेंबर को क्लास ए के अलावा कोई और एक्सेस ना कर पाए, पूरा सिक्योर हो जाए वो, तो मैं क्या करूँगा, उसको प्राइवेट क्रिएट करूँगा, प्राइवेट बना दूंगा। तो यहाँ पे डबल अंडरस्कोर के साथ अगर हम एक सी नाम का मेंबर बनाएं और इसमें मैं कोई भी वैल्यू अभी नहीं रख रहा, तो ये हो गया हमारा क्या, ये हो गया हमारा प्राइवेट मेंबर। और प्राइवेट मतलब फुल सिक्योर्ड। इस सी को हम सिर्फ क्लास ए के अंदर ही यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये प्राइवेट है। तो अभी हम प्रिंट फंक्शन में क्या कर रहे, तीनों मेंबर को एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है। प्रिंट करके आपको दिखा रहे हैं क्योंकि क्लास ए के अंदर हम पब्लिक, प्रोटेक्टेड, प्राइवेट तीनों को एक्सेस कर सकते हैं। ए को मैं प्रिंट कर रहा हूँ, बीच में चाहता हूँ स्पेस आए, फिर हम चाह रहे कि बी प्रिंट हो जाए, फिर बीच में स्पेस आ जाए, फिर यहाँ पे सी प्रिंट हो जाए, ठीक है। अब हम प्रोग्राम को सेव कर रहे और रन कर रहे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा टेन, ट्वेंटी और नन प्रिंट होना चाहिए। तो ये देखो, ये सिंपल सा रिजल्ट आ गया, ठीक है। यानी सेम क्लास के अंदर हम पब्लिक, प्रोटेक्टेड और प्राइवेट तीनों को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि प्रोटेक्टेड मेंबर को और पब्लिक मेंबर को हम क्लास के बाहर भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले एक फंक्शन क्रिएट कर ले रहे हैं, मान के चलो ऐड नाम का, आपको बस समझाने के लिए बेहतर तरीके से। सेल्फ एक पैरामीटर पास करते हैं क्लास में डिफाइन किए गए फंक्शन से हम, ठीक है। इसी के थ्रू, इसी सेल्फ के थ्रू ही हम इस फंक्शन ऐड के अंदर इन ए बी सी को यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं करने क्या वाला हूँ, सेल्फ डॉट ए, उसके बाद plus self dot B, A B में वैल्यू है, इनको क्या कर रहे हैं हम ऐड कर रहे हैं और इसको स्टोर करके रख ले रहे हैं सेल्फ डॉट प्राइवेट वाले मेंबर यानी सी में, ठीक है। और यहाँ से क्या कर रहे हैं, प्रिंट फंक्शन को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर ले रहे हैं और यहाँ पे एक मैसेज के साथ अपना वैल्यू हम प्रिंट कर दे रहे हैं, ठीक है। वैल्यू क्या होगा हमारा, बहुत ही सिंपल सा एक मैसेज यहाँ पे दे देते हैं। वैल्यू वही एडिशन होगा हमारा दो नंबर का और क्या, ठीक है। तो यहाँ पे एडिशन का रिजल्ट आएगा हमारा सेल्फ डॉट सी में। ओके, अगर मैं प्रोग्राम को अभी रन करूँगा तो इसका रिजल्ट आएगा टेन ट्वेंटी और नन। आप बोलेंगे कि एडिशन क्यों नहीं आया, क्योंकि हमने फंक्शन को कॉल किया ही नहीं। फंक्शन को जब तक हम कॉल नहीं करेंगे तब तक वो रन नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करें, क्लास ए का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। ये क्लास ए का मैंने ऑब्जेक्ट बनाया। अब इस ऑब्जेक्ट से अगर मैं फंक्शन ऐड को कॉल करूँ तो हमारा एडिशन थर्टी प्रिंट अगर हो गया, इसका मतलब हम फंक्शन के अंदर यूज़ कर पा रहे हैं। फंक्शन के अंदर भी हम क्या कर पा रहे हैं, सेम क्लास का फंक्शन के अंदर भी हम तीनों मेंबर को यूज़ कर पा रहे हैं। अब अगर हम क्लास के बाहर आ जाएं, यहाँ पे क्या यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं? अगर मैं ऑब्जेक्ट से यूज़ करूँ ए को, ठीक है, मेंबर ए को मैंने यूज़ करा। इसी तरीके से हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि बी और सी को भी यूज़ करें। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बी को यूज़ करेंगे और इस वाले में हम क्या करेंगे, सी को यूज़ करेंगे, ठीक है। और इस टर्मिनल को हम क्या करें, क्लियर कर दे रहे और प्रोग्राम को सेव करके रन कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो हमारा देखो यहाँ पे ये आउटपुट प्रिंट हुआ है, ये जो हमने प्रिंट किया है, ठीक है, ये लाइन नंबर सेवन सिक्स। उसके बाद हमारा एडिशन आया है, ये देखो थर्टी प्रिंट हुआ है। फिर टेन और ट्वेंटी आया, टेन और ट्वेंटी आया। टेन मतलब हमारा पब्लिक मेंबर को हम क्लास के बाहर ऑब्जेक्ट के थ्रू एक्सेस कर पा रहे हैं, प्रोटेक्टेड को भी हम क्लास के बाहर ऑब्जेक्ट के थ्रू एक्सेस कर पा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि सेम क्लास का ही ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो प्रोटेक्टेड में हम कर सकते हैं, प्रोटेक्टेड को हम ऑब्जेक्ट के थ्रू एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन देखो प्राइवेट को हम एक्सेस नहीं कर पा रहे, एरर थ्रो कर रहा। A object has no attribute C, यानी सी नाम का कोई एट्रीब्यूट है ही नहीं ऑब्जेक्ट के पास, पहचान नहीं पा रहा, क्लास के बारे में एक्सेस नहीं कर पा रहे, क्यों? क्योंकि ये प्राइवेट है, पूरा सिक्योर्ड है, ठीक है। अब हम चलो डिराइव क्लास का केस आपको समझाते हैं कि इनहेरिटेंस में क्या हम ये कर सकते हैं। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, एक और क्लास क्रिएट कर रहे हैं बी नाम का, जो कि क्लास ए को इनहेरिट करेगा। तो यहाँ पे हमारा जो क्लास ए है ना, ये है हमारा पेरेंट क्लास, ठीक है। यहाँ पे मैं कमेंट में लिख दे रहा हूँ, ये हो गया पेरेंट क्लास। और अभी ये जो मैं क्रिएट किया हूँ ना, ये हो गया अपना क्या, ये हो गया चाइल्ड क्लास, ठीक है। अभी इस क्लास बी के अंदर हम क्या करेंगे, एक फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं सबसे पहले, सो नाम का, ठीक है। और इसका तो काम हो गया, तो ये नहीं भी रहेगा तो चलेगा, ये तो मैंने आपको समझा दिया, ठीक है। यहाँ पे सेल्फ पैरामीटर पास कर देते हैं और इसमें हम क्या कर रहे हैं, एक्सेस करने का कोशिश कर रहे हैं सेल्फ डॉट ए, पब्लिक को एक्सेस कर रहे हैं। उसी तरह से हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारा प्रोटेक्टेड भी आ जाए यहाँ पे, तो अंडरस्कोर बी प्रोटेक्टेड, उसके बाद डबल अंडरस्कोर के साथ सी, ठीक है।
अब हम क्लास बी का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं। याद रखिएगा ऑब्जेक्ट अब हम क्लास बी का क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। क्लास बी का मैंने ऑब्जेक्ट क्रिएट करा और इस ऑब्जेक्ट से हम क्या कर रहे हैं, फंक्शन शो को कॉल कर रहे हैं। अब हम प्रोग्राम को रन करने जा रहे हैं, टर्मिनल को क्लियर कर दे रहे हैं सबसे पहले, उसके बाद इसको हम करते हैं रन, ठीक है। तो आप यहाँ पे आउटपुट देख पाएंगे, अभी ये रन हो रहा। तो टेन ट्वेंटी नन हमारा ये लाइन नंबर सिक्स का रिजल्ट प्रिंट हुआ है, ये जो प्रिंट किया हमने। उसके बाद आप देखो टेन और ट्वेंटी प्रिंट हुआ है। टेन मतलब हम पब्लिक मेंबर को यहाँ पे यूज़ कर पा रहे हैं, चाइल्ड क्लास में पब्लिक को कर सकते हैं हम, क्योंकि वो पब्लिक है, उसको प्रोग्राम में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। और देखो यहाँ पे हम बी को भी प्रिंट कर पा रहे हैं, ये वैल्यू भी प्रिंट हो रहा, यानी हम चाइल्ड क्लास में पेरेंट क्लास का प्रोटेक्टेड मेंबर को भी यूज़ कर सकते हैं। ये इनहेरिटेंस का केस में हम करते हैं, और प्रोटेक्टेड मेंबर को इनहेरिटेंस के लिए ही बनाया गया है कि जो भी चाइल्ड क्लास पेरेंट को इनहेरिट करेंगे वो प्रोटेक्टेड को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन प्राइवेट को यूज़ नहीं कर सकते। प्राइवेट को जब हम यूज़ कर रहे हैं तो आप देखो सेम एरर थ्रो कर रहा हूँ, वही वाला एट्रीब्यूट एरर, ठीक है। आप ये प्राइवेट मेंबर सी को क्लास बी के थ्रू यूज़ नहीं कर सकते, उसके ऑब्जेक्ट के थ्रू नहीं कर सकते, क्लास ए के बाहर आप यूज़ नहीं कर सकते। और ये बी का एट्रीब्यूट है भी नहीं, पहचान नहीं पा रहा, ठीक है, क्योंकि वो प्राइवेट है। अब पैकेज के केस में भी आप सेम एक्सपेरिमेंट समझ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहूँगा। जैसे ये तो हमारा हो गया, ठीक है। अभी क्लास की बॉडी हम ऐसे ही एम्प्टी रखते हैं, तो यहाँ पे पास लिख दे रहे हैं, कुछ भी कोड नहीं रहेगा, ठीक है। अब हम क्लास बी का बाहर यहाँ पे ऑब्जेक्ट से एक्सेस करके दिखा रहे हैं आपको। अगर हम ऑब्जेक्ट से एक्सेस करें पब्लिक मेंबर ए को, ओके, उसके बाद फिर उसी तरह ऑब्जेक्ट से हम एक्सेस करें पब्लिक मेंबर बी को, यानी प्रोटेक्टेड को, फिर हम ऑब्जेक्ट से एक्सेस करें किसको, प्राइवेट को, यानी सी को, क्लास बी के ऑब्जेक्ट से हम एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है। प्रोग्राम को अगर हम रन करें तो यहाँ पे एक एरर आएगा क्योंकि शो फंक्शन तो है नहीं, तो इसको हम क्या करते हैं, रिमूव करते हैं, ठीक है। और अब प्रोग्राम को हम रन करते हैं तो देखते हैं क्या वैल्यू आता है। तो आप यहाँ पे देखो, सबसे पहले ये हमारा क्लास ए में जो प्रिंट किए हैं, ये तीनों मेंबर क्लास ए में एक्सेसिबल है। टेन आया है, यानी हम पब्लिक को देखो एक्सेस कर पा रहे हैं, ठीक है, क्लास बी के बाहर क्लास बी के ऑब्जेक्ट से। और हम प्रोटेक्टेड को भी एक्सेस कर पा रहे हैं क्योंकि क्लास बी का ही ऑब्जेक्ट से तो एक्सेस कर रहे हैं, क्लास ए का प्रोटेक्टेड मेंबर को हम कर सकते हैं, चाइल्ड क्लास कर सकता है, लेकिन यहाँ पे प्राइवेट को एक्सेस नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि प्राइवेट हमारा सिक्योर्ड है, ओके। एक एग्जाम्पल हम और शो करेंगे आपको यहाँ पे, ताकि आपको और क्लियरली हम समझा सकें। जैसे क्लास ए बी का जो बॉडी है उसको हम क्या करेंगे, उसको हम एम्प्टी नहीं रखेंगे, यहाँ पे हमारा फंक्शन हम फिर से क्रिएट कर लेते हैं शो, ठीक है।
और इस फंक्शन के अंदर हम अपने इन मेंबर्स को क्या कर रहे हैं, राइट कर रहे हैं। ओके, हमने राइट किया फंक्शन के अंदर और फंक्शन को हम ऑब्जेक्ट से कर देते हैं यहाँ पे कॉल भी शो को, और इनहेरिटेंस का केस हम हटा दे रहे हैं, ठीक है। यानी एक क्लास ए है और एक क्लास बी है, दो क्लास है सेम मॉड्यूल के अंदर। मॉडिफायर डॉट पाई जो हमारा Python फाइल है ये अपने आप में एक मॉड्यूल है, तो इस मॉड्यूल के अंदर दो क्लासेस है, ठीक है। तो अगर हम ऑब्जेक्ट के थ्रू तो अभी नहीं कर सकते यहाँ पे, ठीक है। अगर हम इसको रन करें तो आप देखिएगा हमें एरर थ्रो करेगा क्योंकि हम डायरेक्टली ऑब्जेक्ट को ऐसे नहीं कर सकते। फर्स्ट वाला रिजल्ट आया क्योंकि ये प्रिंट हो रहा है, ठीक है, उसके बाद गड़बड़ है। तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे क्लास नेम ए के थ्रू कर सकते हैं यूज़, कि ये किस क्लास का मेंबर है हमारा ए जो पब्लिक है, क्लास ए का है, बी भी क्लास ए का है और सी भी क्लास ए का है, ठीक है। तीनों क्लास ए का मेंबर है, क्लास नेम के थ्रू हम कर सकते हैं। तो अगर अभी मैं प्रोग्राम को रन करूँगा ना, पब्लिक और प्रोटेक्टेड को हम इस केस में यूज़ कर पाएंगे, ठीक है, लेकिन प्राइवेट यहाँ पे यूज़ नहीं कर पाएंगे, यहाँ पे भी नहीं, ठीक है। आप देखो हमारा ये हम पब्लिक यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे हम प्रोटेक्टेड को भी यूज़ कर पा रहे हैं और प्राइवेट के लिए हमें एरर थ्रो कर रहा, ठीक है, क्योंकि प्राइवेट सिक्योर्ड है। अगर इसको हम कमेंट आउट कर दें तो अभी कोई एरर नहीं आएगा, अभी जस्ट रिजल्ट आएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे इनहेरिटेंस का कोई भी सिनारियो नहीं है। आप एक तरह से समझ सकते हैं कि एक मॉड्यूल के अंदर बहुत सारे क्लासेस है, जैसे क्लास ए है, क्लास बी है। क्लास बी जो है क्लास ए के पब्लिक मेंबर, प्रोटेक्टेड मेंबर को डायरेक्टली एक्सेस कर सकता है, लेकिन क्लास ए के नेम के थ्रू, ठीक है, लेकिन प्राइवेट को नहीं कर सकता। प्राइवेट को सिर्फ हम उसी क्लास में ही एक्सेस कर सकते हैं। तो आप एक इस तरीके से भी समझ सकते हैं Python के access modifier को, ठीक है। तो ये है Python का access modifier. सिंपल वर्ड में आप क्या समझेंगे, पब्लिक को हम पूरे प्रोग्राम में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, पब्लिक मेंबर को। प्रोटेक्टेड को हम सेम क्लास में यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे डिफाइन करेंगे, जैसे यहाँ पे भी देखो यूज़ कर पा रहे हैं पब्लिक के साथ, और चाइल्ड क्लास क्रिएट करके यहाँ पे भी हम एक्सेस कर पा रहे हैं और इस क्लास के अंदर भी हम एक्सेस कर सकते हैं प्रोटेक्टेड को। और प्राइवेट को हम सिर्फ उसी क्लास में यूज़ कर सकते हैं जिस क्लास में इसको हम क्रिएट करेंगे। जैसे यहाँ पे देखो यूज़ कर रहे हैं, यहीं पे क्रिएट किया, इसके अलावा और कहीं भी यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये हमारा हो गया public protected private access modifier Python का। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और यहाँ पे जैसे सेम पैकेज का मैंने बात किया, Python में जैसे ये हमारा मॉडिफायर डॉट पाई हमारा Python का एक मॉड्यूल है, Python का कोई भी फाइल अपने आप में मॉड्यूल है। तो जिस तरीके से हम किसी मॉड्यूल के अंदर बहुत सारा क्लासेस, फंक्शन, वेरिएबल्स डिफाइन कर सकते हैं, उसी तरह से हम Python पैकेज के अंदर बहुत सारे मॉड्यूल्स को इंपोर्ट कर सकते हैं। तो जब हम किसी सेम पैकेज में बहुत सारा मॉड्यूल को इंपोर्ट करेंगे तो वहाँ पे हम पब्लिक प्रोटेक्टेड को एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है, प्राइवेट को वहाँ भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि प्राइवेट इसी तरीके से हमें एरर देगा, प्राइवेट सिक्योर्ड रहेगा। ओके, और मान लीजिए किसी दूसरे मॉड्यूल का एक क्लास है, किसी दूसरे मॉड्यूल का दूसरा क्लास एक्सेस करने का कोशिश करेगा तो वहाँ पे सिर्फ हम पब्लिक मेंबर को एक्सेस कर पाएंगे, प्रोटेक्टेड और प्राइवेट को नहीं कर पाएंगे, ठीक है, एरर मिलेगा हमें। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए।